केलाश विजेवर गिये, BJP के बड़े नेता हैं, मध्यप्रदेश की राजनीती का बड़ा नाम है, इन्होंने 30 मई को एक ट्वीट किया, इसमें एक फोटो है, जोसमें BJP के नेता और कारेकरता दिखाई दे रहे हैं, सभी मिलकर एक जरूरतमन महिला को राशन दे रहे हैं, स लेकिन इस फोटो को लेकर ट्विटर पर यूजर तरहां-तरहां के कॉमेंस कर रहे हैं, कोई कहराए कि इतने लोग मिलकर एक महिला को राशन दे रहे हैं, ये केवल फोटो खिचाने के लिए नहीं तो और क्या है, हम आपको खबर और उस पर रियाक्शन तो बताएंगे ही, ये सच्चाई भी बताएंगे कि क्या फोटो खिच्वाने के लिए सिर्फ एक ही महिला को राशन दिया गया था, सबसे पहले कुछ ट्वीट्स पर नजर डालिए, ट्विटर यूजर जागरती गुपता लिखती हैं, ये क्या है सर, पूरा आउती थी कि सभी का हाथ लगना जरूरी था, अमन नाम के एक यूजर लिखते हैं, महदे इतना भारी राशन दे रहे थे तो एक JCB मशीन मंगवा लेते, बैचारे गरीब आपके इस भारी भरकम सहता का बोज कैसे उतारेंगे, हाश्टाग किसान एकता जिन्दाबाद के नाम से चल रहे, ट्विटर हांद अधिल ने तो एक JCB मशीन की ही फोटो पोस्ट कर दी और लिखा मदद चाहिए, बागे और भी इसी तरह के ट्वीट्स किये गए, इन्हें भी आप देख सकते हैं कैलाश विजेवर्गे ने हाश्टाग सेवन इयर्स ओफ सेवा के साथ एक और ट्वीट भी किया लिखा की युवा मोचा के रक्तदान शिवर और सेवाकारियों के तहट भोपाल में दो जगह सेवाकारियों में भाग लिया और गरीबों को राशन, मास्क एवं सेनिटाइजर वितरत किया इस फोटो पर भी तमाम लोग तमाम तरह के कॉमेंस करने लगे अब जान लेते हैं क्या वाकई सिर्फ एक ही महिला की मदद की गई क्या छे साथ नेताओने के वले एक ही महिला को राशन दिया था तो इसका जवाब है नहीं इंडिया टुडे के भोपाल समवादाता रवीश पाल सिंग बताते हैं वहाँ काफी लोग थे जिनको राशन दिया गया था अलग अलग लोग अपने अपने हिसाब से फोटो लेते हैं लेकिन वास्त्विक्ता ये है कि बहुत सारे लोगों को राशन बाटा गया था इस दौरान सोशल डिस्टेंसिंग के नियम का भी पूरा खयाल रखा गया था हाला कि जिस फोटो की लोग चर्चा कर रहे हैं वह वाइरल हो गई है लोगों को मदद बाटे जाने की फोटो बेशक अलग बजहों से वाइरल हो रही है और फोटो में भी ये दिख रहा है कि नेताओं ने सोशल डिस्टेंसिंग का खयाल नहीं रखा है लेकिन ये पूरा सच नहीं है सच्चाई ये है कि राशन पाने वालों की संख्या काफी अधिक थी इस दोरान गोले भी बनाए गए थे ताकि सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन सुनिश्चित किया जा सके इस पूरे मामले पर अगर आपको भी कुछ कह रहा है तो हमारा कॉमन बॉक्स खुला है आपके लिए खबर लिखी है हमारे साथ ही वरुन्ये मेरा नाम है दिव्यानशी शक्रिया